नमस्कार, मैं सुयश, आप देख रहे हैं mahuakhabar की खास पेशकश Lucknow Express, जहां पर हम जानेंगे कि क्या है उत्तर प्रदेश की आज की कुछ प्रमुख खबरें। आइए शुरुआत करते हैं। यूपी में होने वाले विधानसभा उपचुनाव को लेकर समाजवादी पार्टी ने एक और उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है। पार्टी ने मुजफ्फरनगर की मीरापुर विधानसभा सीट पर सुंबल राणा को प्रत्याशी बनाया है। पार्टी ने इसे लेकर ट्वीट कर जानकारी दी है। इससे पहले समाजवादी पार्टी ने छह सीटों पर अपने प्रत्याशी घोषित किए थे। अब केवल दो सीटों पर ही कांग्रेस अपना उम्मीदवार उतारेगी। गाजियाबाद और खैर विधानसभा सीट पर कांग्रेस अपने उम्मीदवार उतारेगी, जबकि समाजवादी पार्टी आठ सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार करके चुनावी मैदान में जाएगी। उत्तर प्रदेश सरकार ने दिवाली के मौके पर राज्य के एक दशमलव आठ छह करोड़ परिवारों के लिए मुफ्त रसोई गैस सिलेंडर का वितरण शुरू कर दिया है। राज्य सरकार द्वारा बृहस्पतिवार को यहां जारी एक बयान में बताया गया कि इस पहल के लिए डबल इंजन सरकार ने एक दशमलव आठ नौ करोड़ रुपए खर्च किए हैं और इसके लिए आवंटित भी किए हैं। राज्य सरकार ने पिछले साल पचासी लाख से अधिक महिलाओं सहित एक दशमलव आठ पाँच करोड़ परिवारों को मुफ्त रसोई गैस सिलेंडर वितरित किया था। बलिया से अवैध अमिश्रित कच्ची देसी शराब के खिलाफ पुलिस की बड़ी कार्रवाई सामने आई है, जहां पुलिस ने शराब बनाने के उपकरण, फिटकरी और नौसादर को नष्ट कर दिया है। थाना सिकंदरपुर पुलिस टीम द्वारा तीन हजार लीटर लहन को नष्ट किया गया है। पूरा मामला सिकंदरपुर थाना क्षेत्र का बताया जा रहा है। तो वहीं अगली खबर प्रयागराज से है, जहां दो गुटों के बीच में जमकर मारपीट हुई। मारपीट में एक युवक की मौत हो गई। परिजनों ने मृतक के शव को थाने के सामने रखकर चक्का जाम कर दिया। घटना के बाद धूरपुर पुलिस की कार्यशैली पर सवाल उठने लगे हैं। परिजन ने लापरवाही का आरोप लगाते हुए थाना प्रभारी को हटाने की मांग की है। इससे पहले सी पी ने एक बार थाना प्रभारी को निलंबित किया था, लेकिन उसके बावजूद भी अब ऐसी खबरें फिर से निकल करके सामने आई हैं। अगली खबर श्रावस्ती से है, जहां पुलिस मुठभेड़ में पचास हजार का वंचित इनामिया गिरफ्तार किया गया है। शातिर बदमाश बाइक से नेपाल भागने की फिराक में था। पुलिस और सर्विलांस सेल ने भिगना जंगल के पास अंटा तिराहे के पास मुठभेड़ के दौरान इस बदमाश को गिरफ्तार किया। घेराबंदी के दौरान बदमाश ने पुलिस पर फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई करते हुए पुलिस ने भी फायरिंग की, जिसके चलते इसके पैर में गोली लगती है, घायल हो जाता है। पुलिस ने इस अपराधी को अपने अंदर लेकर के जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया है ताकि इलाज हो सके।
पूरा मामला।
ये मुखबिर की सूचना पर थाना भिनगा और हमारे सर्विलांस की टीम एक अभियुक्त की तलाश में थे जो नेपाल की तरफ जाने की सूचना मिली थी। उसी क्रम में भिनगा के जंगल में आज उसको रोकने का प्रयास किया पुलिस ने, तो उसने पुलिस पार्टी की फायर किया। अपने बचाव में पुलिस ने भी फायर किया, जिसमें उसके पैर में गोली लगी है और अभियुक्त को गिरफ्तार करके नियमानुसार लाया गया है, हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है। इसके बारे में जानकारी मिली है कि ये सोनू पुत्र मेवालाल है, विमानगढ़ इकौना का रहने वाला है और ये बलरामपुर से वांछित था। इसके ऊपर बलरामपुर के एस पी ने पच्चीस हज़ार का इनाम और डी आई जी महोदय के द्वारा पचास हज़ार का इनाम घोषित था। इस तरह ये पचास हज़ार इनामी बदमाश था जो गैंगस्टर और हत्या के प्रयास सहित करीब बीस मामलों में अब तक इसके खिलाफ कार्रवाई हुई है और ये इस समय वांछित था, जिसके बाद गिरफ्तारी हुई।
लगभग इस इसके ऊपर कितने मुकदमे दर्ज हैं?
ये बीस से अधिक मुकदमे दर्ज हैं जो जनपद श्रावस्ती, बहराइच, गोंडा और बलरामपुर में है। इस तरह अंतर जनपदीय गिरोह का सक्रिय सदस्य था जिसको आज गिरफ्तार किया गया।
महाकुंभ की तैयारियों के बीच पंचदशानंद जूना अखाड़े में रमता पंच संतों का प्रयागराज में आगमन हो चुका है। रमता पंच के संत आगमन के साथ ही जूना अखाड़े ने महाकुंभ में अपनी तैयारियों का आज से आगाज कर दिया है। गुरुवार को रमता पंच के संतों ने रामपुर रोकड़िया हनुमान मंदिर में पूजा अर्चना की, अपने इष्ट देव दत्तात्रेय भगवान की पूजा की, विधिवत पूजा करते हुए साथ ही साथ शस्त्रों को भी उनके सामने रखा, उसकी भी पूजा की। आपको मैं बताता चलूं कि जो ये संत हैं वो जूना अखाड़े के माने जाते हैं और जब कुंभ मेला की शुरुआत होगी तो उसके साथ ही इनका भी वहां से कार्य शुरू किया जाएगा। तीन नवंबर को पूरे लाव लश्कर के साथ बग्गी झोपड़ियों और हाथियों के साथ पूरी यात्रा को निकाला जाएगा और साथ ही ध्वजारोहण की स्थापना भी की जाएगी।
सदियों पुरानी परंपरा जो अखाड़ों की चली आ रही है, श्री पंचदश नाम जूना अखाड़ा, सभी यहाँ सभापति जी और महंत, श्री महंत सचिव सब यहाँ थानापति और अष्टकौशल महंत आज यहाँ पे आज प्रथम पूजा शरद पूर्णिमा पे जो पंच आया है हमारा रमता पंच, जो चारों मठ हैं अपने, उनके गद्दियाँ हैं तो उन पे विराजमान हुए हैं, उनकी पूजा की गई है। तो सभी देवताओं देवताओं को यहाँ विराजमान किया गया है और आज से यहाँ कुंभ का आगाज हो गया। दो हज़ार पच्चीस कुंभ, आप भव्य कुंभ, दिव्य कुंभ जो आप स्नान करेंगे माघ मास में, और ये कुंभ लगभग दो तीन महीने चलता रहेगा। तो इसके बाद मौजगिरी से सब संत पहुंच जाएंगे, वहाँ से फिर पेशवाई होगी। पेशवाई के बाद प्रथम स्नान जो हमारा रहेगा वो चौदह जनवरी मकर संक्रांति को, और द्वितीय शाही स्नान वो मौनी अमावस उनतीस जनवरी को, और तृतीय शाही स्नान तीन फरवरी जो बसंत पंचमी के, ये इस तरह से हमारे प्रोग्राम रहेंगे।
आज आपने पूजन किया है, क्या कामना किया है?
तो अपने देवी देवताओं को विराजमान किया है, उनके चरणों में अरदास किया है कि ये भव्य कुंभ संपन्न हो, अच्छे से दिव्य कुंभ संपन्न हो, गुरुओं की कृपा बनी रहे, दत्त भगवान की कृपा सब पर बनी रहे, पूरा विश्व कल्याणमय हो। यही कामनाओं के साथ यहाँ आज पूजन किया गया।
अंबेडकर नगर में गांव के बाहर उपचुनाव का बहिष्कार किया गया है और साथ ही बैनर भी लगाए गए हैं। आधा दर्जन से ज्यादा गांव के लोगों ने उपचुनाव का बहिष्कार किया है। दरअसल गांव में अंडरपास में कई सालों से पानी भरा हुआ है और अब लोगों का कहना है कि अंडरपास की समस्याओं का समाधान जब तक नहीं होगा तब तक वे ऐसे चुनावों का बहिष्कार करते रहेंगे। ग्रामीणों का कहना है कि वे अधिकारी से लेकर नेताओं तक के चक्कर लगा करके थक चुके हैं, लेकिन कहीं भी सुनवाई नहीं हुई।
आप लोग चुनाव का बहिष्कार कर रहे हैं, क्या वजह है?
हमारी चुनाव के बहिष्कार का प्रमुख कारण है कि इस मार्ग पे जब आप खड़े हैं, पीछे एक अंडर बाईपास बन रहा है। बाईपास पिछले पाँच सालों से बन रहा है, जिसका समय तीन साल के लिए था बनने के लिए, और अब पाँच साल में ये अभी अधूरा है। पानी इसमें अट्ठारह फुट भरा हुआ है, अट्ठारह फुट से कम पानी कभी हुआ नहीं है। पिछली बरसात में हमारे गांव के दो बच्चे इसमें डूब के मर भी गए हैं और हमारे आने जाने के लिए बगल से कच्चा मार्ग बाईपास जो है उससे हम लोग आ जाते हैं। बरसात जब होती है तो इसमें पूरा कीचड़ भर जाता है। इसमें बच्चे आते जाते हैं, जो विद्यालय के तमाम बच्चे आए दिन गिरते रहते हैं, चोटहिल होते रहते हैं। कुछ लोग गिरे हैं जिनके हाथ पैर भी टूट गए हैं। ऐसी परिस्थितियां हैं। और ये जिस ज़मीन से हम लोग आते जाते हैं व्यक्तिगत निजी ज़मीन है, इनको ना तो कोई मुआवजा दिया जा रहा है। ये लोग बार बार हम लोगों को आने जाने से प्रतिबंधित करते हैं, जिससे इन ज़मीन वालों से और गाँववासियों से विवाद होने के भी।
वाराणसी में रेवड़ी तालाब क्षेत्र में दो समुदाय के बीच में तनाव बढ़ गया है। भारी तनाव को देखते हुए पुलिस बल भारी संख्या में रेवड़ी तालाब के पास पहुंची है और तैनात की गई है। दोनों समुदायों में तनाव को देखते हुए मौके पर डी सी और साथ ही साथ आला अधिकारी भी मौजूद रहे और मामले को शांत करने के लिए दोनों गुटों को समझाया जा रहा है। दरअसल एक सरफिरे ने युवक के साथ मिल करके हथियार से हमला कर दिया, जिसके बाद मामला गर्मा गया। हमले में एक पक्ष गंभीर रूप से घायल हो गया है। पुलिस ने हमलावर को गिरफ्तार कर लिया है और साथ ही साथ मामले की आगे में जांच में जुट गई है। उत्तर मध्य रेलवे के प्रयागराज मंडल ने कुंभ मेले के दौरान प्रयागराज से आने वाले श्रद्धालुओं और अयोध्या में रामलला और वाराणसी में बाबा विश्वनाथ के दर्शन करने के लिए पहली बार फास्ट रिंग मेमू सेवा शुरू करने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। यह फास्ट रिंग मेमू सेवा प्रयागराज से अयोध्या और वाराणसी होकर प्रयागराज आएगी। इसी तरह दूसरी ट्रेन प्रयागराज से वाराणसी और अयोध्या होते हुए प्रयागराज आएगी। मुख्य स्नान पर्वों को छोड़कर यह सेवा सभी दिन उपलब्ध रहेगी और प्रतिदिन प्रयागराज से दो मेमू सेवा शुरू की जाएगी, जो कि एक वाराणसी तो दूसरी अयोध्या से संचालित की जाएगी। गाजीपुर में आयुर्वेद यूनानी चिकित्सा के लीगल अधिकार और उत्पीड़न से निजात पर सेमिनार आयोजित किया गया। डॉक्टर शैलेंद्र कुमार राय ने बताया कि दो हज़ार पंद्रह में संशोधन के तहत आयुर्वेदिक चिकित्सकों को आधुनिक चिकित्सा में ट्रेनिंग दी जाती थी। हाल ही में आयुर्वेदिक यूनानी चिकित्सा की जांच केवल क्षेत्रीय अधिकारी द्वारा किए जाने का आदेश जारी किया गया है। इस सेमिनार में कई प्रमुख चिकित्सकों ने भाग लिया, साथ ही साथ अधिकारियों के संरक्षण की भी बात की गई।
परिचय दे पहले।
डॉक्टर शैलेश राय, केंद्रीय अध्यक्ष वॉइस ऑफ आयुर्वेद एवं उपाध्यक्ष आयुर्वेदिक यूनानी तिब चिकित्सा परिषद बोर्ड, उत्तर प्रदेश सरकार।
राय साहब, आज जो ये कार्यक्रम है वॉइस ऑफ आयुर्वेद, क्या है ये कार्यक्रम?
देखिए, वॉइस ऑफ आयुर्वेद हमारा रजिस्टर्ड संगठन है।
और इसके तत्वाधान में आज आयुर्वेदिक यूनानी चिकित्सकों की लीगल राइट और सी एम ओ द्वारा जो उत्पीड़न किया जा रहा है उसके समाधान पर चर्चा हो रही है।
मुख्य रूप से क्या मतलब किन किन बिंदुओं पर हो रही है, किस तरह की?
मुख्य विषय यह है कि सी एम ओ को हमारे आयुर्वेद यूनानी चिकित्सकों की जांच करने का आदेश इस शासनादेश के तहत एक फरवरी दो हज़ार चौबीस को यह शासनादेश जारी हुआ है कि कोई भी दिक्कत है, कोई भी चीज़ें हैं, उसके लिए सी एम ओ नहीं कर सकता, उसके लिए कमेटी है, जनपद के जिलाधिकारी उसके अध्यक्ष होंगे, डी ओ जो होगा वो उसका सचिव होगा, संबंधित एस डी एम सदस्य होंगे और एक अधिकारी नामित होगा। सी एम ओ को अब अधिकार नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी जांच करनी है उनको झोला छाप का, झोला छाप की जांच पर नोटिस देकर उनसे केवल धनवाही की जा रही है, किसी पर कार्रवाई नहीं की जा रही है और हमारे चिकित्सकों को नोटिस देकर केवल।
अलीगढ़ से एक संगीन मामला सामने आया है, जहां थाना छर्रा क्षेत्र में गांव इत्यादगंज में लड़कियों को उठाकर बेचने के शातिर गिरोह का पर्दाफाश किया गया है। राज्य में छुपकर ऐसे एक गिरोह चलाया जा रहा था, जहां पर लड़कियों को बेचकर उनकी जबरदस्ती शादी करा दी जा रही थी। वहीं एक लड़की ने छत से कूदकर खेतों में छुपकर अपनी जान बचाई है। पुलिस मामले की जांच में जुट चुकी है।
का कहाँ की निवासी हो?
प्रियंका, बिहार की,
अच्छा, थाना कौन सा पड़ता है? गाँव कौन?
गांव चकले रामपुर।
क्या मामला हुआ आपके साथ, कैसे आज यहाँ यहाँ पे आई हो आप?
हम दीदी के आए थे मेला देखने के लिए, दिल्ली में शादी किया, उसके साथ आए तो मेले में गुम हो गए। तो एक अंकल आई तो वो बोली चलो मेला देखने के लिए, ये मतलब तुम्हारी दीदी के पास छोड़ देंगे हम।
अच्छा। हम्म।
हम्म तो हमने सोचा मेरी दीदी के पास ये छोड़ देगा, हम चलते हैं। तो गए तो ये अंकल ने
हम्म फिर?
ये अंकल ने जाके कमरा में बंद कर दी। बंद करके इस सब से बात किया, मंदिर वाला से, देवी सबसे। तो बोले एक लड़की है उसके साथ क्या करना है, तो ये सब ने बोला नहा लेके आ जा, नहा लेके आ जा। तो नहा देके और कुछ लड़की सब थे तो ये सब बेचने सब बारे में बात करती थी। तो एक एक लड़की सबको ये सब वहाँ पहुँचा दिया और ये खारो करके शादी सबके बारे में पूछ लेता है कि तुम मार धमका डरा के बोलता कि शादी खातिर राजी रहो, ऐसे डरा डरा कि
हम्म। यहाँ किससे लाया गया आपको?
ना। हाँ, अंकल अंकल ने लाए थे।
हम्म यहाँ पे कैसे पहुंची आप? अच्छा, कितनी और आपके साथ कितनी लड़कियां और थी?
और हम ना देखे तो कुछ और लड़की चार थी।
चार थी।
हाँ, वहाँ छत पर से धो दिए, वो बालू था नीचे में, उसी पर धो दिए तो पैर मचक गया, फूल गई है।
अभी आप कैसे निकल के आई बाहर? अच्छा।
भाई जौन बचा के मांस भागे तो मक्का था, उसी में जाके छुप गए।
कब लेके आए थे आपको वहाँ से यहाँ?
हुँ?
कब लेके आए थे?
कब शाम को लेके आए थे।
कल शाम।
ये हम, हमारे पापा और हमारा भाई अपना खेत काट रहे थे, उसमें ये मतलब छुपी हुई लड़की दिखी इन्हें। तो जब ये बार बार इधर उधर छुप रही थी तब इन्होंने पूछा कि तुझे क्या परेशानी है, तो एकदम पैरों में गिर पड़ी और रोने लगी। बोली मुझे मैं इस मंदिर से भाग के आई हूँ और ये मुझे मेरी दीदी के यहाँ से उठा के लाए हैं।
अच्छा, कहाँ की निवासी थी लड़की?
ये बिहार की रहने वाली है, इसकी दीदी है रोहतक में।
अच्छा,
तो रोहतक में ये गई मेला देखने, ये बता रही है, मतलब मेला देखने गई, वहाँ जैसे ही रावण में आग लगी और ये वहाँ से बिछड़ गई अपनी बहन से। तो ये दो लड़की रो रही थी, जब रो रही तो ये दो लोग मिले इन्हें।
तो आप ही के खेत में मिली थी अभी ये?
हाँ, हमारे खेत में मिली।
कहाँ कैसे आई यहाँ तक और क्या मामला लग रहा है आपको?
हाँ, वही तो बता रहे हैं कि जैसे ये रावण देखने गई और रावण में आग लगी, ये अपने भीड़ में बिछड़ गई और वहाँ भी इनकी पहली जगह थी, अपनी बहन के पास गई थी वहाँ रो, तो रोहतक में। तो वहाँ से जे इन्हें मिले, जे रो, रो रही तो इन्हें मिले, तो इन्हें की बेटा क्यों रो रही हो, क्या बात है? तो इन, इन्होंने कहा कि हम मतलब हमारी दीदी खो गई है, वो हमको ढूंढ रही है और हम इसको ढूंढ रहे हैं और वो हमें मिल जाए। तो इन्हें की उसे तो हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं, बहला फुसला के हम चलो उनके घर छोड़े आए।
बहला फुसला के ले आए।
घर छोड़ने के बजाय इनको मतलब आ, सीधा मंदिर में रखा। चार लड़की और थी और दो ये थी, छह लड़कियों को उन्होंने इसके मंदिर में रखा है।
हम्म।
मंदिर में मूर्ति के बराबर में कमरा बता रही है ये, उसमें रखते थे इसको।
और लड़की भी पकड़ी गई है?
पांच लड़कियों को बेच दिया एक एक करके।
बेच दिया।
हाँ, छठा नंबर था इसका,
कहाँ के निवासी हैं जिनका मंदिर है वो?
मोहन नगला।
मोहन नगला के।
हाँ।
इसमें ऐसा था, हम बाजरा को खेत काटने गए, वो हमारे खेत में बैठी, हम खेत काटने लगे तो हमें जानी कोई जी टट्टी पेशाब आई औरत हो गई, लेकिन वो लड़की लौकी इधर उधर को और एक जगह दूसरी जगह बैठी।
हाँ हाँ। अच्छा, ठीक है। हम्म।
हमारा लड़का संग हम बचन गए, हमें लड़का से गई लल्ला पूछे जी को है, माने गई लल्ली तो का परेशानी का बात है। वो हाथ जोड़ के रोज के पैरों में गिर गई। उसने कहा कि मैं इस मंदिर से भाग के आई हूँ, वो मंदिर है हमारे खेत से चार सौ मीटर की दूरी पर है ना, मंदिर खेत से खेत से हाँ, क्या मैं वहाँ मंदिर से बाहर के आई हूँ।
अच्छा, आपके घर से, खेत से? हाँ।
मैंने कहा अच्छा कह आप क्या क्या मुझे बेच रहे हैं, मैं ना स्कॉर्पियो ब्लैक कलर की लेने आ गई है और मैं पीछे कूद के छत पे है के और भागे आई बाहर में दब गई हूँ, अब मेरी मदद करो।
हम्म। तो लड़की कहाँ की थी, अभी कहाँ पे है, क्या मामला हुआ है बाबा, पूरी बात बताओ।
हाँ आप बताएंगे, हाँ वो बताएंगे। अच्छा वो हमारी मदद करो। हमने कहा ठीक है बेटा तेरी मदद करेंगे, तू है कहाँ की? क्या मैं बिहार में नारायणपुर गांव और भागलपुर ज़िला बिहार की हूँ, लेकिन मैं आई थी अपनी बहन के यहाँ रोहतक रोहतक में रोहतक में वहाँ पर मेला लगो दसवीं को वहाँ जब रा, रावण के पुतला में आग लगी तो वहाँ भगड़ पची, तो हम वहाँ बिंट गए अपनी, अपनी बड़ी दीदी से हम बिंट गए, दो लड़की हैं।
हाँ, रोहतक। अभी कहाँ पे है लड़की?
अब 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 थाने वाले ले गए।
बहराइच में हुई हिंसा के मामले में पुलिस ने मुख्य आरोपी सरफराज उस रिंकू का एनकाउंटर को लेकर अखिलेश यादव ने इस एनकाउंटर पर सवाल खड़े किए हैं। उनका कहना है अखिलेश यादव का कि बैलेंस करने के लिए ऐसा एनकाउंटर किया गया है, यह घटना हुई नहीं है, जानबूझकर कराई गई है। वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने भी प्रशासन को घेरते हुए इसे फर्जी एनकाउंटर करार दिया है।
हो रही हैं और ये घटनाएं जो हो रही हैं वो सरकार की नाकामी की वजह से हो रही हैं। सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए इनकाउंटर कर रही है। इनकाउंटर नई परिभाषा में हाफ इनकाउंटर और भी कई परिभाषाएं जो सरकार ने बनाई हैं। अगर इनकाउंटर से ही लॉ एंड ऑर्डर बेहतर हो रहा होता तो अभी उत्तर प्रदेश कई आंकड़ों में और प्रदेशों से अच्छा होता। जीरो टॉलरेंस का नारा।
लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष और रायबरेली से कांग्रेस सांसद राहुल गांधी से जुड़े मानहानि मामले में बृहस्पतिवार को होने वाली सुनवाई न्यायाधीश की छुट्टी के कारण स्थगित कर दी गई। सुल्तानपुर की विशेष सांसद विधायक अदालत कोर्ट में मामले की सुनवाई इकतीस अक्टूबर को होगी। वादी के अधिवक्ता संतोष कुमार पांडे ने बताया, न्यायाधीश शुभम वर्मा के छुट्टी पर होने के कारण अगली सुनवाई इकतीस अक्टूबर को तय की गई है। तो वहीं अगली खबर प्रयागराज के महाकुंभ से है, जहां महाकुंभ दो हज़ार पच्चीस को दिव्य और भव्य एकदम नव्य बनाने के लिए युद्ध स्तर पर काम हो रहा है। वहीं दूसरी ओर टेक्नोलॉजी के जरिए सुरक्षा व्यवस्था और भी पुख्ता करने की तैयारियां चल रही हैं। इसमें सबसे अहम रोल ए आई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित सी सी टी वी कैमरे निभाएंगे। महाकुंभ के दौरान चप्पे चप्पे पर निगरानी के लिए पूरे शहर में पच्चीस सौ से अधिक सी सी टी वी कैमरे लगाए जाएंगे। इसमें ए आई आधारित सी सी टी वी कैमरे भी मौजूद होंगे, शामिल हैं, साथ ही जो कि इसको कंट्रोल रूम से संचालित किया जाएगा। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने गुरुवार को कहा कि वह शुक्रवार अर्थात आज से ही महाराष्ट्र का दौरा करेंगे और Indian National Developmental Inclusive Alliance अर्थात इंडिया अलायंस का प्रमुख घटक दल होने के नाते आगामी विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए सीट की मांग करेंगे। अखिलेश यादव ने संवाददाताओं से कहा कि मैं कल महाराष्ट्र जा रहा हूं। हमारा प्रयास है कि इंडिया गठबंधन चुनाव जीते। वहां शरद पवार, पूर्व मुख्यमंत्री की पार्टी शिवसेना अर्थात यू बी टी गुट और समाजवादी पार्टी सहित अन्य पार्टियां शामिल होंगी। महिला की दबंगई से परेशान एक युवक ने जान माल की रक्षा के लिए गुहार लगाई है। युवक का आरोप है कि कचहरी से घर जाते समय प्राप्ति सिंह नाम की महिला ने उसके साथ मारपीट की है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है।
आपको बता दें कि यह पूरा मामला जसपुरा का है, जहां ब्लॉक के सामने खड़ी प्राप्ति सिंह ने विनय तिवारी के साथ जमकर मारपीट की है। युवक की माने तो उसने थाने में शिकायत की, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई, जिससे महिला के हौसले और भी ज्यादा बुलंद हो गए। युवक का कहना है कि यह महिला पहले भी इसके साथ मारपीट करती आई है और झूठे केस में फंसाती आई है। वहीं जसपुरा थाना प्रभारी मानी निषाद का कहना है कि वीडियो का संज्ञान लिया जा रहा है और मामले में आगे कार्रवाई की जाए, इसके लिए हम प्रतिबद्ध हैं।
मामला यह है कि जसपुरा की एक महिला है जिसका नाम प्राप्ति सिंह है। उसने परसों के दिन दिनांक पंद्रह तारीख को मेरे साथ में जसपुरा में मेरी गाड़ी रुकवा करके, मैं पलानी तहसील से आ रहा था तारीख करके घर जा रहा था अपने, तो जसपुरा में मेरी गाड़ी रोक करके उसने मेरे साथ में बदतमीजी की गाली गलौज किया। जब मैंने उसको मना किया कि ये अभद्रता न करो, जो भी है कोर्ट फैसला करेगा, कोर्ट में हमारा मुकदमा चल रहा है। उसने मुझे पिछली वर्ष मुझे और मेरे पिताजी को छिहत्तर के केस में भी फंसा दिया था और मैं अभी जेल काट करके अपनी सजा काट करके जमानत के तौर पर आया हुआ हूँ।
क्या हुआ उस दिन?
फिर से मुझे फंसाने के उपरांत लगी हुई है फंसाने में उसने लात घूसों से वार भी किया। परसों दिन मुझे मेरे ऊपर करती रही, मैं बर्दाश्त करता रहा, कुछ भी नहीं बोला और किसी प्रकार से वहाँ जी आज मैं बांदा आया हुआ हूँ एस पी साहब से मिलने और मदद की गुहार लगाने आया हूँ कि मुझे न्याय दिलाएं, उसके ऊपर कोई कार्रवाई करें।
कहाँ आए थे आज? कहाँ आए थे? क्या कहा उन्होंने? क्या कहा उन्होंने?
उन्होंने कहा है कि ठीक है, जांच करवाते हैं, जल्द से जल्द कार्रवाई होगी।
Lucknow Express में फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए mahuakhabar. नमस्कार।